किस तरह से एक ओपनली एक जर्नलिस्ट को हॉन्ट किया जा रहा है, किस तरह से एक जर्नलिज्म को खत्म किया जा रहा है और किस तरह से सत्तर साल तक आज तक इस देश में Congress जिंदा है इन्हीं कर्मों के कारण। उनकी दादी मां ने पहले इमरजेंसी लगाई, आज पूरा हिंदुस्तान, पूरी दुनिया, पूरा देश, पूरा महाराष्ट्र, पूरा मीडिया सब देख रहा है। और जो आज इस बारे में नहीं बोल सकता, बेहतर है कि अपनी जबान बंद कर लो और अपनी कलम तोड़ दो, क्योंकि आप इसके लायक नहीं हैं। क्योंकि अगर आज नहीं बोले तो कब बोलोगे? सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि बदले की कार्रवाई हो रही है, सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि ये जो हो रहा है ये गलत है, सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि महाराष्ट्र सिर्फ एक वेंडेटा Politics कर रही है, सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि एक व्यक्ति को हॉन्ट किया जा रहा है लगातार। और इस दुनिया में किसी भी देश से वो सरकार रही ही नहीं, वो व्यक्ति रहा नहीं, वो हिटलर रहा नहीं, वो मुसोलिनी रहा नहीं, वो Uddhav Thackeray भी नहीं रहेंगे और जाना ही पड़ेगा, क्योंकि आप किसी भी तरह से एक डेमोक्रेटिक कंट्री में इस तरह से एक जर्नलिस्ट को नहीं हैरेस कर सकते।
सर, ये जो Mumbai पुलिस ने जिस तरीके से सवेरे सवेरे उठते ही जो शर्मनाक हरकत की है कि बीस तीस पुलिस वाले अर्नब के घर पहुंच जाते हैं और उसके बाद उनके साथ बदतमीजी भी की जाती है और ये खबरें भी आ रही हैं कि मारपीट भी की गई है उनके साथ।
अर्नब को गिरफ्तार किया गया है एक पुराने केस में, अबेटमेंट टू सुसाइड, जो कि ऑलरेडी पहले क्लोज कर दिया गया था सीआईडी की तरफ से। उसमें पुलिस ने वन ट्वेंटी थ्री एट सेक्शन में फिर से रीओपनिंग करके कोई एक सर्कमस्टांशियल एविडेंस को वहाँ प्रोड्यूस करके इसको ये गिरफ्तारी किया है। मुझे लगता है कि जिस तरह से महाराष्ट्र में ये तमाम चीज़ें चल रही हैं, ख़ासतौर पर Mumbai में, ये पूरी तरह से सत्ता का खेल चल रहा है। पूरे हिंदुस्तान, पूरी दुनिया इसको देख रही है कि किस तरह से एक ओपनली एक जर्नलिस्ट को हॉन्ट किया जा रहा है, किस तरह से एक जर्नलिज्म को ख़त्म किया जा रहा है और किस तरह से सत्तर साल तक आज तक इस देश में Congress जिंदा है इन्हीं कर्मों के कारण। उनकी दादी मां ने पहले इमरजेंसी लगाई, राजीव Gandhi ने अपने ज़माने में जब वो एक बार आईएनएस विराट पर अपने फॉरेनर फ्रेंड्स को लेकर घूमने गए थे तो इंडियन एक्सप्रेस ने उनके ऊपर एक खबर छाप दी थी। अगले दिन क्या हुआ था कि वो जुलाई में बिल लेकर आ गए थे और उस बिल में ये प्रावधान था कि प्रधानमंत्री के खिलाफ कोई लिख नहीं सकता। हजारों पुलिस वाले गार्ड्स दिल्ली इंडियन एक्सप्रेस के ऑफिस में भेजकर ऑफिस को पूरी तरीके से घेर लिया गया था और रामनाथ गोयनका, जिनका नाम पर अवार्ड देते हैं इस देश के राष्ट्रपति, वो इसके खिलाफ लड़े थे और वो बिल राजीव Gandhi को वापस लेना पड़ा था। यही इनकी आदत है, यही यही हिटलर शाही करना, यही तानाशाही करना। इसी तरीके से हिंदुस्तान में लगातार ये लोगों को दबाते, मारते, कुचलते हुए आए हैं। आज पूरा हिंदुस्तान, पूरी दुनिया, पूरा देश, पूरा महाराष्ट्र, पूरा मीडिया सब देख रहा है। और जो आज इस बारे में नहीं बोल सकता, बेहतर है कि अपनी जबान बंद कर लो और अपनी कलम तोड़ दो, क्योंकि आप इसके लायक नहीं हैं। क्योंकि अगर आज नहीं बोले तो कब बोलोगे? सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि बदले की कार्रवाई हो रही है, सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि ये जो हो रहा है ये गलत है, सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि महाराष्ट्र सिर्फ एक वेंडेटा Politics कर रही है, सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि एक व्यक्ति को हॉन्ट किया जा रहा है लगातार।
लेकिन अगर ये बंद नहीं हुआ तो फिर कल आज इसका, कल किसी और का, परसों किसी और का, ये गुंडागर्दी चरम पर पहुंच जाएगी। और आपको ये मानना पड़ेगा कि जब गुंडे सरकार में बैठे हों या इस तरह के लोग सरकार में बैठे हों तो इसका अंजाम यही होना था। फ्री प्रेस की बात करने वाले लोगों को आज ये चीज़ नज़र नहीं आ रही है। हमेशा तो बहुत करते थे। एक उत्तर प्रदेश में अगर किसी जर्नलिस्ट के साथ हो जाए जो कि गलत है या फिर कहीं और हो जाए, उस पर तो दुनिया भर के ड्रामे किए जाते थे। आज इतना सब कुछ हो रहा है, किसी के पास काली स्क्रीन करने के लिए नहीं है। क्या ये काला दिन हिंदुस्तान के लिए नहीं है? क्या ये गुंडागर्दी नहीं हो रही है? तमाम तरह की चीजें हैं जो गलत है।
सर, यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो हमेशा लोकतंत्र की हत्या वाले ट्वीट करते हैं और ये बोलते हैं कि लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, चौथा स्तंभ है मीडिया, उसके साथ गलत किया जा रहा है। पर आज ऐसी कोई भी पार्टी नहीं है, कोई भी जर्नलिस्ट नहीं है जो आके अर्नब के लिए आवाज़ उठाए। यहाँ पे सिर्फ कुछ ही लोग ऐसे हैं, जैसे कि BJP के भी अभी सवेरे आपने देखा होगा कि कॉन्फ्रेंस की गई है BJP के द्वारा और Amit Shah ने भी बयान दिया है इनको लेकर, Arnab Goswami को लेकर कि लोकतंत्र की हत्या तो इसे कहते हैं।
सिर्फ इतना सा है कि तुम कुछ भी कर लो, ये तो कहीं ना कहीं इस देश की सरकार ने तो क्लियर स्टैंड कर दिया, इस देश के गृह मंत्री ने कह दिया है कि आपको इमरजेंसी में विश्वास होगा, हमें इमरजेंसी में विश्वास नहीं है और हम ऐसे लोगों को आ, बिल्कुल रहने नहीं देंगे। कड़ी निंदा तो करते ही करते हैं, इसके साथ साथ जहां तक रहा जाएगा पूरे देश पूरी दुनिया इस मामले में, इस केस में Arnab Goswami के साथ है। और ये मामला Arnab Goswami का सिर्फ नहीं है, ये मामला फ्री प्रेस का है कि फ्री प्रेस का आज़ादी जो है उसका जो कस्टोडियन है सुप्रीम कोर्ट है। फ्री प्रेस की आज़ादी का जो कस्टोडियन है वो आ, इस देश की सरकार है। जब जब इस देश की किस प्रेस पर, फ्री प्रेस पर चाहे कोई भी हो, अगर इस तरह का हमला होगा तो उनकी कस्टडी इस देश के सुप्रीम कोर्ट ऑफ India को करनी ही पड़ेगी। आप किसी के वर्किंग स्टाइल से खुश ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप उसके चिल्लाने से खुश ना हो, आप उसके ज़्यादा चीखने से खुश ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कोई जज तो है नहीं। लेकिन आपको इस चीज़ की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि जब एक जर्नलिस्ट एक देश में बैठकर कुछ कह रहा है उसकी जिम्मेदारी आपको लेनी ही पड़ेगी, उसकी स्वतंत्रता की जिम्मेदारी आपको लेनी ही पड़ेगी। ये तो छोटी सी महाराष्ट्र की सरकार में है ना, सोचिए ऐसे लोग अगर केंद्र में होते होंगे, इस तरह का गैंग बनाकर ये जो महाविनाशकारी अघाड़ी काम कर रहा है, Congress अगर सोचिए आ, केंद्र में होती और Shivsena सोचिए महाराष्ट्र में होती तो ये तो लोगों को मरवाते, आजीवन अंदर रहने देते। आपको याद होगा अन्ना हजारे में किस तरह से असीम नाम के एक जर्नलिस्ट ने जिसने कार्टून बना दिया था उसके खिलाफ क्या किया था Congress ने। ये हिटलर शाही वाले लोग इस देश में अट्ठावन साल राज करके गए हैं और महाराष्ट्र में आज एक महाविनाशकारी अघाड़ी की सरकार चल रही है। देखिए क्या आतंक करके रखा हुआ है। महाराष्ट्र के पास आज कोई काम नहीं है। एसओजी आई है गिरफ्तार करने Arnab Goswami को। एसओजी स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप, जो कि ज्यादातर तब आता है जब कसाब टाइप के ये हमले होते हैं, जैसे Mumbai हमला और ये तमाम तरह के। वो एक अंदर एक व्यक्ति बैठा हुआ है जिसके पास शायद एक पिस्टल भी ना हो, आप ए के फोर्टी सेवन लेकर क्या करने गए थे? डराने गए थे? देश की मीडिया को डरा रहे हैं आप, डराते रहिए, लेकिन वो व्यक्ति डरने वाला नहीं है। अभी भी बाहर आया था, जो भी है उसने जो भी किया है वो चीज़ तो कोर्ट देखेगी और कोर्ट में वो सारी चीज़ें जाएंगी, लेकिन जिस तरह से ये हो रहा है ये हिंदुस्तान इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। और आज देखिए, आप आज उठाकर देखिए, कल मैं रात को दस बजे ही Arnab Goswami के साथ शो कर रहा था और Parambir Singh पर ही कर रहा था रिपब्लिक टीवी पर।
तो तमाम तरह की डिसेंट का तो एक आवाज़ होती है ना। आपको नहीं पसंद कोई चीज़ आप मत देखिए, बंद कर दीजिए, लेकिन आप किसी को रोक तो नहीं सकते, किसी की ज़बान तो नहीं बदल सकते। हिटलर शाही तो नहीं चल रही। एक चीज़ बताइए, कंगना बोलेगी उसका घर तोड़ देंगे, कोई और बोलेगा उसका घर तोड़ देंगे, कोई आपके खिलाफ बात करेगा उसकी वो तोड़ देंगे, उसका ऑफिस तोड़ देंगे, कोई आपके खिलाफ कुछ कहने की कोशिश करेगा उसके खिलाफ आप वो कर देंगे, कोई आपके साथ बोलेगा उसको गंजा कर देंगे, उसके बाल उखाड़ देंगे, तमाम तरह की ये चीज़ें करेंगे। आप हिंदुस्तान में ही रह रहे हैं ना, हम हिंदुस्तान में रह रहे हैं, हम डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं, और डेमोक्रेटिक कंट्री में इस तरह की तमाम चीज़ों के लिए कोई जगह है ही नहीं। अगर आप यही करते रहे तो ये नहीं चल सकता। आपको सम वे और दी अदर इस चीज़ को आज लेकर आगे आना ही पड़ेगा। 130 करोड़ जनता सोशल मीडिया से लेकर तमाम जगहों पर दिखा रही है कि वो क्या कर सकती है, और आने वाले समय में उद्धव एंड सरकार इस चीज़ को देखेगी और उनको समझ में आएगा कि पॉलिटिकली भी उन्होंने कितना गलत मूव लिया है और कितनी बुरी तरीके से वो इसमें हारने वाले हैं। अम, कंगना के केस में भी उनको किस तरह से कोर्ट से मुंह की खानी पड़ी, Arnab Goswami से ऑलरेडी उनको मुंह की खानी पड़ी थी जब 200 एफ I R's उनके खिलाफ हुई थी, सारी की सारी क्वैश हो गई। आज एक और फर्जी चार्ज बनाकर जिस केस को पहले वही पुलिस स्टेशन बंद कर चुका है उसको नया केस बनाकर फिर से आप लेकर आ रहे हैं। इस तरह से तो पूरे हिंदुस्तान में आप किसी पर भी केस लाद दीजिए। अगर आज इस देश का इतना बड़ा जर्नलिस्ट, महाराष्ट्र में इस देश का इतना बड़ा जर्नलिस्ट को इस तरह से हॉन्ट किया जा सकता है, तो वहां की आम जनता के साथ क्या होता होगा? ये तो मानते ही नहीं है। गुंडागर्दी है तो शेयर गुंडागर्दी है। और अभी आपको याद होगा किस तरह से, अ, नवाब जो हैं, उनके जो नवाब मलिक हैं, उन्होंने कहा था कि आप देख लीजिएगा केस हो या ना हो, Arnab Goswami को तब भी जेल में डालेंगे और वो पागल हो जाएगा और वो मर जाएगा। ये यही तो हो रहा है, यही तो हो रहा है, इस देश की जनता को दिख रहा है ना साफ। लेकिन ये जनता सब याद रखेगी, सब देखेंगे।
सर, बहुत सही बात आपने कही कि जिस तरीके से republic bharat ने इनके ऊपर जो स्टिंग ऑपरेशन किया था जिसमें तमाम तरीके की बातें निकलकर सामने आई थी, नवाब मलिक ने जो बा-, बातें कही थी कि Arnab Goswami आगे चलकर पागल हो जाएंगे, बातें तो वही है कि महाराष्ट्र में करने के लिए काफ़ी सारे काम हैं, पर जो चीज़ें स्टिंग ऑपरेशन में आई थी कि इनका जो फोकस है वो सिर्फ Arnab Goswami के ऊपर है, क्या महाराष्ट्र में और काम, काम धंधे नहीं है क्या? और जैसे कि और भी केसेस हैं उन पर इन्वेस्टिगेशन तो नहीं करती परमबीर पुलिस, वो उन्हीं के हाथ से फाइलें डिलीट हो जाती, इन्हीं के Parambir Singh के हाथ से फाइलें डिलीट हो जाती हैं। और Arnab Goswami के केस में जैसे कि भी आपने बताया कि जो केस बंद हो चुका है उसमें भी इन्वेस्टिगेशन चलाया जा रहा है।
हिंदुस्तान ने तमाम तरह के ड्रैकोनियन लॉज देखे हैं, हिंदुस्तान ने इमरजेंसी देखी है, हिंदुस्तान ने जब, अ, राजीव Gandhi की तरफ से ये तमाम चीज़ें हुई थी जो मैंने आपका इंडियन एक्सप्रेस वाला बताया वो भी देखा। हिंदुस्तान ने तमाम तरह की हिटलर शाही देखी है, लेकिन हिंदुस्तान की जनता ने सबको उठाकर हर बार बाहर फेंक दिया है। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि उनके पास काम करने के लिए होता तो वो ये सब नहीं करते, काम करते ना, काम पे फोकस करते, लेकिन नहीं, अब गलती बैकडोर से सरकार बना ली और सरकार बनाने के बाद उनके पास कोई कुछ काम नहीं है, कोई उनको गाली देगा तो पलट के गाली देंगे, कोई सरकार को क्रिटिसाइज करेगा तो पलट कर जेल में डालेंगे, कोई, कोई उनको बोलेगा कुछ तो उसको हरामखोर कहेंगे, महिला को गाली देंगे। ये तो क्या हो रहा है, ये तो गुंडागर्दी चल रही है ना खुलेआम, खुलेआम दिन में सड़कों पर गुंडागर्दी चल रही है। और ये हिंदुस्तान के किसी भी राज्य की पुलिस का आज तक का सबसे निचला स्तर है।
जो दिन रात सिर्फ इसी चीज़ के लिए है, इसी चीज़ को कर रहा है कि आने वाले समय में हमें करना क्या है, क्या पीछे पड़ना है, किसके साथ रहना है, किस तरीके से किसी को भी हॉन्ट करना है, किस तरह से एक चैनल के खिलाफ एक हज़ार एफ आई आर लाद देनी है, किस तरह से उनको परेशान करना है, किस तरह से उनको जेल में डालना है, बस यही काम रह गया है।
सर, जिस तरीके की तानाशाही चलाई जा रही है, महाराष्ट्र सरकार हो या फिर Mumbai पुलिस हो, तमाम तरीके की चीज़ें इन लोगों की तरफ से की जा रही है। जनता की तरफ से ये मांग भी उठ रही है कि इन लोगों को इस्तीफा देना चाहिए, चाहे वो Uddhav Thackeray हो या फिर Parambir Singh हो। तो आपको क्या लगता है कि कब तक चल पाएगी इनकी सरकार और इनकी पुलिस की गुंडागर्दी?
देखिए, इस दुनिया में और हिंदुस्तान में जितनी भी सरकारें आज तक रही हैं, जब भी कोई जनता के खिलाफ, जनता के विरुद्ध और जनता के हितों के खिलाफ गया है, कहीं ना कहीं वो इस देश से और इस दुनिया में किसी भी देश से वो सरकार रही ही नहीं, वो व्यक्ति रहा नहीं, वो हिटलर रहा नहीं, वो मुसोलिनी रहा नहीं, वो Uddhav Thackeray भी नहीं रहेंगे और जाना ही पड़ेगा, क्योंकि आप किसी भी तरह से एक डेमोक्रेटिक कंट्री में इस तरह से एक जर्नलिस्ट को नहीं हैरेस कर सकते। ओपनली साफ दिखाई दे रहा है, पूरा देश जानता है, दुनिया जानती है, पूरे न्यूज़ चैनल वाले जानते हैं, जो इतनी बड़ी बड़ी गाए बगाए प्रेस फ्रीडम, पत्रकारिता और ये तमाम तरह की चीज़ों की बात करते हैं, तमाम तरह के ड्रामे करते हैं, टीवी पर बैठकर कहते हैं कि ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, ऐसे नहीं हुआ, वैसे नहीं हुआ। मैं चैनल्स का नाम लेकर कहता हूँ, एनडीटीवी ने तो एंटी India बड़ा प्रोपेगेंडा चलाया है ना, और तमाम तरह की चीज़ें हिंदुस्तान में Narendra Modi जी के खिलाफ कौन सी गाली नहीं इस्तेमाल की गई, बावजूद उसके वो चल रहा है ना, कभी किसी को गिरफ्तार करके इस तरह से तमाम चीज़ें की गई नहीं ना। यहाँ तो ओपनली किया जा रहा है, ओपनली किया जा रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। तो इसलिए जनता ये सब देख रही है और समय के साथ साथ देखिएगा इनका भी हिसाब किया जाएगा।
सर, चैनलों को नाम लिया आपने, चैनल को लेके मेरा एक लास्ट सवाल है कि जिस तरीके से TRP स्कैम की बात आई थी और जैसे बाहर की India की रिपोर्ट में जब रिपब्लिक का नाम भी नहीं था और जिस तरीके से रिपब्लिक की, रिपब्लिक के खिलाफ ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, तो तमाम यही चैनल थे जो ब्रेकिंग न्यूज़ करके चला रहे थे। आज इतने बड़ा हादसा हो जाता है, इतनी तरीके से बर्बरता की जाती है Mumbai की पुलिस की तरफ से, फिर इन चैनलों में से कोई भी इस कवरेज को क्यों नहीं दिखाता?
उन्नीस सौ, मेरा ख्याल जब वो I N S Vikrant, I N S Virat की जो बात हुई थी जिस पर वो राजीव Gandhi चले गए थे और उसको छाप दिया गया था इंडियन एक्सप्रेस द्वारा, उस समय जो कानून आया गया था, कानून लाने की कोशिश कर रहे थे उस समय राजीव Gandhi जी, वो ये था कि आप प्रधानमंत्री के खिलाफ कुछ नहीं लिख सकते। उस समय हिंदुस्तान का पूरा मीडिया एक इकट्ठा था, एकजुट था, इस वजह से वो सरकार के खिलाफ लड़ पाए और राजीव Gandhi को वो बिल वापस लेना पड़ा था। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि आज वो मीडिया इकट्ठा एक जगह नहीं है। शायद सबको अपने तख्त और ताज हिलते हुए नजर आ रहे हैं, कुर्सियां पोजीशंस हिलती हुई नजर आ रही हैं, लेकिन आज वो साथ नहीं खड़े। इसी वजह से शायद हिंदुस्तान के जर्नलिज्म में ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। लेकिन इस आर्ग्यूमेंट के साथ साथ इन्होंने अपनी कड़ी इतनी कमजोर कर ली कि कल कुछ भी होगा सब जस्टिफाइड है। जब आप एक इतने बड़े पत्रकार के लिए नहीं बोल रहे तो कल आपके लिए कोई बोलेगा नहीं। जब आप इतने बड़े पत्रकार के लिए बोल नहीं बोल रहे तो कल आपके कैमरामैन के लिए कोई बोलेगा नहीं। जब आप इतने बड़े पत्रकार के लिए नहीं बोल रहे तो आपके चैनल में कुछ भी हो, किसी भी स्टेट में कोई भी सरकार कुछ भी करेगी, आपको सुनना पड़ेगा, क्योंकि आप चुप बैठे हैं आज। अगर आप आज बोलते तो कल आपके साथ भी लोग खड़े होते, आपके साथ भी जनता खड़ी होती। लेकिन अब जब आपके साथ कुछ होगा तो मुंह में दही जमा लीजिएगा, क्योंकि ये देश की जनता कुछ नहीं बोलेगी आपके साथ मिलकर, और सरकारें जो चाहें आपका मान मर्दन करेंगी, क्योंकि आपने ही इस सिचुएशन को क्रिएट किया है, पैदा किया है, सेलेक्टिवली चुप रहकर अपने लिए ईमानदारी के और अपने लिए कहीं न्याय मिले उसके सारे दरवाजे बंद कर लिए हैं। आप भी कल इसी तरह से सड़कों पर होंगे, इसी तरह से, लेकिन आपके और बाकी Arnab Goswami में फर्क ये होगा कि आपके पीछे जनता नहीं होगी, और ये देश देख रहा है।